हिमाचल प्रदेश ओ या फिर जमू कश्मीर दोनों ही जगों पर बर्फ बारी शुरू हो गए है श्रीनगर से लेकर कुपवाडा तक घाटी की जो बादियां हैं वो बर्फ से सफेद हो गए है दिसंबर का महीना आते ही कश्मीर घाटी में बर्फ का ये नजारा आम होता जा रहा है ये वक्त है घाटी के उन दिनों का जब चारों तरफ बर्फ होगी और कश्मीर की खुबसूरती को एक बार फिर चार चान लग जाएगा गुलमर्ग से लेकर सोनमर्ग तक लगभग हर टूरिस्ट डेस्टिनेशन बर्फ से ढखे हुए हैं यही वज़ा है कि इन इलाकों में परिटक भी भारी संख्या में पहुँच रहे हैं परिटकों की खुश्णुमा चुट्टियों के अलावा आम लोगों के लिए ये बर्फ मुसीबत बन कर आई हैं शोपियां औरपुंच को जोडने वाली सड़कों में बर्फ जम गई है जिसे निकालने का काम किया जा रहा है कुपवाड़ा में तो बर्फ से और भी बुरा हाल हुआ यहां सड़कों पर बर्फ की मोटी परजम गई जिसके बाद बियारों की टीम बर्फ हटाने का काम करती नजर आई इसके अलावा फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन सोनमर्ग में भी ताजा बर्फबारी हुई है चिनाप घाटी के पास भी बर्फबारी हुई जिसके बाद चारों तरफ बर्फ ही बर्फ दिखाई पड़ी वहीं पहाडी लाकों में बर्बारी के साथ मैदानी लाकों में भी रुक रुक कर बारिश देखी जा रही है श्रीनगर के कई लाकों में बारिश की बूनों ने ठंडक बढ़ाई है मौसम विबाग के मताबिक अगले तीन दिनों तक मौसम के ऐसे ही मिजाज बने रहेंगे जो ठंड है उसका प्रकोप और बढ़ेगा और साथी साथ अगर हम बात करें जो जमो कश्वीर राश्टे राजबार गे वो फिलाल यातायाद के लिए खुली है लेकिन कई जगाओं पे लैंड स्लाइर्स होने का खत्रा हो सकता है इसलिए साउधानी से सफर करने की सला दी गई है अब देखना ये होगा कि जो मैन एंड मिशिनरी जिसको तयार रखा गया है इन तीन दिनों के लिए कि अगर बारी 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 होती है तो प्रशासन सितिती से कैसे निपड़ता है कैमरा पसे फाबंजूर के साथ खालिद हुसायन जीवीडिया कश्वीर तो तस्वीर आपने देखी कश्वीर में काफी बर्फपारी हो रही है इस्थानीय लोगों के लिए मुश्किलें बढ़ रही है तो दूसरी तरफ हिमाचल प्रदेश की बात करें नजारा दिखता है उसे बस आप देखते ही रही है ये तस्वीरे हिमाचल प्रदेश के कांगडा जिले की हैं कांगडा में ताजा बर्फबारी के बाद पहाड की चोटियां सफेद हो गई है उची चोटियों में बर्फ गिरने से निचले लाकों में ठंड बढ़ी है कांगडा की पहाडियां इस वक्त किसी फिल्म के खुबसूरत द्रिश्य की तरह लग रही है मगर ये बर्फ हर जगा मनमोहक नहीं है हिमाचल के ही लाहॉल्स पिती में बर्फबारी से हालाद बत्तर हो गए सड़क पर कई फीट मोटी बर्फ की परज़्यमी और जाहिर है उसके बाद कई सड़के बंध हो गई लाहॉल्स पिती की स्थानी पुलिस ने कोकसार इलाके का वीडियो शेयर करते हुए ताजा बर्फबारी की जानकारी दी बर्फबारी का ऐसा ही हाल रोह टांग में मशूहूर अटल टनल के पास दिखा टनल के आसपास बर्फबारी के बाद सफेदी छा गई कभी परेटकों से गुलजार रहा ये टनल अब बर्बारी की वज़ा से लोगों की पहुंच से दूर हो गया हालंकि अभी भी यहाँ परेटक घूमने आ रहे हैं मौसम विभाग की माने तो आज के दिन तक हिमाचल में इसी तरह बर्बारी होगी देखना होगा आने वाले दिनों में ये बर्फ कितनी मुसीबत लेकर आती है बेरो रिपोर्ट, Zee Media